नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल ऑल टेक्निकल Solution में। दोस्तों, आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो के हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों, आज हम एक अलग ही टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी ज़रूरत हमें कभी भी पड़ सकती है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी जीएफ या अगर आपका कोई बॉयफ्रेंड है और अगर वो आपके पीठ पीछे किसी और के साथ चैटिंग करता है और आप उसका व्हाट्सअप चेक करने से पहले वो अपनी सारी chat history delete कर देता है, तो आप इसे किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत ही आसान है और इसके लिए आपको कोई भी अलग ऐप डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों व्हाट्सअप ने हमें बहुत सारे सीक्रेट फीचर्स प्रोवाइड किए हुए, लेकिन हमें उसके बारे में पूरी जानकारी अभी तक नहीं थी। तो दोस्तों, इस सेटिंग को ऑन करने के बाद आपको पता चलेगा कि आपकी जीएफ या आपका बॉयफ्रेंड किसके साथ चैट करता है, वो भी आपके मोबाइल पर। तो दोस्तों, इसे सीखने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिए, इसे बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट किए बिना मैं सीधा अपने वीडियो को शुरुआत करता हूँ। तो इसके लिए हमें अपने जीएफ या अपने बॉयफ्रेंड का मोबाइल पाँच मिनट के लिए अपने पास लेना है। तो उसके बाद हमें उसका व्हाट्सअप यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो फिलहाल तो मैं अभी अपने मोबाइल पर आपको ये प्रैक्टिकल करके दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको ये अपनी जीएफ या अपने बॉयफ्रेंड के मोबाइल पे ही करना होगा, क्योंकि आपको उनका chat history यहाँ पे सर्च करना है। तो उसका व्हाट्सअप पहले ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपको जिस भी व्यक्ति पर शक है उसका कॉन्टैक्ट यहाँ पे सर्च कर लीजिए अपने जीएफ या अपने बॉयफ्रेंड के मोबाइल पे। तो आपको प्रैक्टिकल दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट बनाया एक्स वाई जेड नाम का। तो इस तरह से मैंने इसे सर्च किया और उसके बाद इस कॉन्टैक्ट को आप ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप यहाँ पे सिर्फ एक ही chat history को अपने मोबाइल पे देख सकते हो, ना कि आप उसके पूरे व्हाट्सएप की चैटिंग हिस्ट्री अपने मोबाइल पे देख सकते हो। तो आपको पहले उस कॉन्टैक्ट को ओपन करना होगा, उनकी chat history यहाँ पे ओपन करनी होगी। तो उसके बाद आपको राइट हैंड साइड के अपर साइड में जो थ्री डॉट्स दिख रहे हैं वहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे मोर का ऑप्शन मिल रहा है, तो आप यहाँ पे मोर पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको report, block, clear chat, export chat, add shortcut ऐसे ऑप्शन दिख रहे हैं। तो आपको जो चार नंबर का एक्सपोर्ट चैट वाला ऑप्शन है वहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट चैट पे क्लिक कर देता हूँ। तो एक्सपोर्ट चैट मतलब आपको समझ ही आया होगा कि आप इस ऑप्शन से इस चैट को आप एक्सपोर्ट कर सकते हो किसी भी मोबाइल पर या किसी भी ईमेल पर। तो यहाँ पे एक्सपोर्ट चैट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इसे एक्सपोर्ट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस आए। तो आप इसे यहाँ पे व्हाट्सअप पे भी शेयर कर सकते हो या, या इसे मैसेज के द्वारा भी शेयर कर सकते हो या इसे आप अपने ईमेल पे भी शेयर कर सकते हो। तो आप जिस पे चाहिए यहाँ पे इसे क्लिक करके सेट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं इसे व्हाट्सअप पे शेयर करता हूँ। तो व्हाट्सअप पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना कॉन्टैक्ट सर्च करना है, क्योंकि आप ये chat history अपने व्हाट्सअप पे देखना चाहते हो। तो आपको यहाँ पे अपना व्हाट्सअप सर्च करना है और इसे यहाँ पे सेट कर लेना है। तो सिंपली आप यहाँ पे अपना नाम डाल दीजिए।
और वहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए, ये पूरा चैट आपके व्हाट्सएप पे वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और आप अगर इसे ईमेल पे देखना चाहते हो तो आप इसे ईमेल पे भी देख सकते हो, या आप अगर इसे मैसेजिंग पे देखना चाहते हो तो मैसेजिंग पे भी आप ये देख सकते हो। तो दोस्तों ये व्हाट्सएप का एक बहुत ही अच्छा फीचर है, तो आप इसका गलत इस्तेमाल ना कीजिए। और हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके हमें बताना ना भूलिए। और ऐसे टेक्नोलॉजी से भरे वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।